Hello everyone, welcome to agriculture Adda247। Agriculture Adda247 के इस यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। So guys, Chandra Shekhar Azad University Of Agriculture & Technology जो कि कानपुर उत्तर प्रदेश में है, वहाँ पर एक एडवर्टाइजमेंट आया है, एक वैकेंसी आया है एसएमएस या फिर सब्जेक्ट मैटर स्पेशलिस्ट के पोस्ट्स की। हालाँकि यहाँ पर आप लोगों का जो प्रोसेस होगा वो कोई एग्जाम के थ्रू नहीं होगा, ऑब्वियसली हम थोड़ा सा डिफरेंट होगा। तो जो भी प्रोसेस रहेगा, क्योंकि ये एक इन्फॉर्मेशन है और आपके काम आ सकता है, तो हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि हम आपको इसका पूरा इन्फॉर्मेशन दें। Okay, so let's go ahead and start our session. Session को जो है यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। सो, यहाँ पर अगर बात करेंगे तो एडवर्टाइजमेंट नंबर 4 2024 है और ये आपको सीएसए के वेबसाइट पर अवेलेबल हो जाएगा। ठीक है, link available for downloading the application form from the university's website. University website से आपको एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना पड़ेगा, फिल करना पड़ेगा और बाय पोस्ट भेजना पड़ेगा। ठीक है, last date for application receiving date is fifteenth of April. ठीक है, 15 अप्रैल जो है वो यहाँ पर लास्ट डेट रहने वाला है एप्लीकेशन फॉर्म को रिसीव करने का। ओके, जो कि 5 बजे तक रहेगा। सो, कौन कौन से सब्जेक्ट हैं, कितने पोस्ट हैं वो देख लेते हैं। सो, यहाँ पर एसएमएस या टी सिक्स का पोस्ट है, horticulture, extension, home science, animal husbandry, plant protection और एग्रोनॉमी में। ठीक है, ग्रेड पे 5400 का रहने वाला है, काफी अच्छा जॉब रहेगा ये। अगर आपने एमएससी कंप्लीट किया है तो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। हॉर्टिकल्चर में दो पोस्ट यूआर के हैं, एक पोस्ट एससी का है। एक्सटेंशन में एक पोस्ट ओबीसी, एक पोस्ट एससी, एक पोस्ट ईडब्ल्यूएस। होम साइंस में यहाँ पर दो पोस्ट यूआर में और एक एससी में। एनिमल हस्बेंड्री में दो पोस्ट ओबीसी में, प्लांट प्रोटेक्शन दो पोस्ट, दो पोस्ट यूआर, एक पोस्ट ओबीसी। एग्रोनॉमी में दो पोस्ट ओबीसी है और एक पोस्ट ईडब्ल्यूएस है। टोटल 18 पोस्ट है यहाँ पर। ओके, आ, इन सारे सब्जेक्ट्स में। ठीक है, इनके एलिजिबिलिटी की अगर बात करें तो हमें पता है एसएमएस में जो है मास्टर्स की जरूरत होती है, तो हॉर्टिकल्चर में मास्टर्स डिग्री इन हॉर्टिकल्चर होना चाहिए और साथ ही साथ 4 ईयर बैचलर डिग्री या तो एग्रीकल्चर या हॉर्टिकल्चर में। एक्सटेंशन में masters degree in agriculture extension होना चाहिए या फिर equivalent qualification from a recognised university. SMS या हो, होम साइंस के लिए masters degree in home science या कम्युनिटी साइंस होना चाहिए और 4 साल का होम साइंस में यहाँ पर बैचलर्स डिग्री भी होनी चाहिए। एसएमएस एनिमल हस्बेंड्री में masters degree in animal science या एनिमल हस्बेंड्री होना चाहिए, animal husbandry and dairying. Okay, साथ ही साथ सेम सब्जेक्ट में बैचलर डिग्री या फिर एग्रीकल्चर में बैचलर डिग्री होना चाहिए। एसएमएस प्लांट प्रोटेक्शन के लिए प्लांट पैथोलॉजी और एंटोमोलॉजी में एमएससी होना चाहिए। ओके, और बीएससी एग्रीकल्चर ऑनर्स होना चाहिए ग्रेजुएशन में।
एग्रोनॉमी में एग्रोनॉमी में मास्टर्स डिग्री और बीएससी एग्रीकल्चर ऑनर्स होना चाहिए आपके ग्रेजुएशन में, ठीक है। तो टोटल छह डिसिप्लिन के यहाँ पर आपको जो वैकेंसीज हैं वो बताई गई हैं। तो बड़े सिंपल से यहाँ पर इंस्ट्रक्शन है कि सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए, जरूरी नहीं है कि यूपी के ही भर सकते हैं, इस फॉर्म को कोई भी भर सकते हैं। बट द थिंग is कि जो लोकल लैंग्वेज है वो आना चाहिए, मतलब यहाँ पर मोस्टली आपको हिंदी आना चाहिए। अगर आप कोई ऐसे पार्ट से हैं आपको हिंदी बोलना नहीं आता है तो यहाँ पर जो है प्रेफरेंस नहीं मिलेगा। Okay, so there shall be separate cadre for KVK staff. अब ये पूरा पीडीएफ आपको agriculture adda247 के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, जहां पर आप इसको डाउनलोड करके कंप्लीटली देख सकते हो। ओके, देखिए अब हमें पता है कि केवीके 100% आईसीआर फंडेड इंस्टीट्यूशंस होते हैं, तो यहाँ पर जो जॉब्स होते हैं वो भी जो है यहाँ पर 100% आईसीआर फंडेड होते हैं। अविनाश कृष्णा सर की तबीयत एक्चुअली आज कुछ टेस्ट्स हैं, एक बार वो टेस्ट्स हो जाएं फिर पता चलेगा, डॉक्टर बताएंगे कि क्या है। कल कुछ टेस्ट हुए थे, आज डॉक्टर का कंसल्टेशन है और बहुत जल्दी पता चलेगा। जैसे ही पता चलेगा ना हम आपको इन्फॉर्म भी करेंगे कि कृष्णा सर की तबीयत कैसी है। ओके, फोर ईयर अगर मृदुला नहीं है तो आप एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है। तो जिस सब्जेक्ट में एमएससी है उसके रेस्पेक्टिव सब्जेक्ट में ग्रेजुएशन भी होना चाहिए, ठीक है। सो यहाँ पर जो स्टाफ रिक्रूट किए जाएंगे केवीके में, मोस्ट प्रोबेबली वो यहाँ पर जो है आ, सिर्फ केवीके के अंदर ही ट्रांसफर ट्रांसफर किए जाएंगे, आ, कोई दूसरे इंस्टीट्यूट में ट्रांसफर नहीं होगा उनका, ठीक है। ये पोस्ट टेम्परेरी है, मतलब जब तक स्कीम रहेगा तब तक आप आप जो है एज एन एसएमएस रहोगे, बट मोस्टली ये स्कीम आते जाता है और ये पोस्ट जो है वो रिन्यू होते जाते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर how to apply, आपको एप्लीकेशन फी के लिए पंद्रह सौ रुपए जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यू ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट को पंद्रह सौ रुपए का बैंक ड्राफ्ट बनाना पड़ेगा, ठीक है। और एससी एसटी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स को सात सौ पचास रुपए का बैंक ड्राफ्ट बनाना पड़ेगा controller CSA university of agriculture and technology Kanpur के नाम से। और एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड करके उसको अच्छी तरह से भर के पैंतालीस रुपए के पोस्टेज स्टैंप के साथ आपको जो है यहां पर भेजना पड़ेगा। So applicant have to submit two self addressed envelope containing postage stamp, मतलब आपको दो एनवलप भी उसमें डालना है। एक बड़े एनवलप में एप्लीकेशन डालिएगा, उसके अंदर दो और एनवलप डालिएगा छोटे छोटे, जिसमें पैंतालीस रुपए के स्टैंप लगे होंगे दोनों एनवलप पे, पैंतालीस पैंतालीस नब्बे रुपए का, ठीक है, ताकि आपको जो है अपना पूरा एड्रेस के साथ अपना एड्रेस वगैरह जो है लिख के डालिएगा, ठीक है ना। उसके बाद एप्लीकेशन फी नॉन रिफंडेबल रहेगा, no concession application fees admissible to SC ST of other state. अगर आप यूपी से बाहर कहीं के हो तो आपको जो है यहाँ पर जो फी पे करना पड़ेगा वो जनरल ईडब्ल्यूएस या ओबीसी, मतलब पंद्रह सौ रुपए का ही पे करना पड़ेगा, ठीक है। सो यहाँ पर जो C S A U K dot A C dot in जो कि सी एस ए का ऑफिशियल वेबसाइट है, वहां पर जो है आप अप्लाई कर सकते हो। नहीं पंकज जी, आप एम एस सी अपीयरिंग है तो आप अप्लाई नहीं कर पाओगे, ठीक है।
अब मृदुला क्या कर रहे हैं अब ये सारे के सारे, मतलब आईसीआर जो है वो फोर ईयर की डिग्री भी कराता था, तो इसीलिए ये रूल इन्होंने रखा है, ठीक है। आ, उसके बाद यहाँ पर लिखा है कि कैसे क्या मेंशन करना है। Envelope carrying application form should be clearly mention and underlined with application form for the post of, post of मान लीजिए आप एग्रोनॉमी के लिए डाल रहे हो, for the post of S M S slash T six, advertisement number डालोगे आप जो ऊपर मैंने बताया आपको, सीरियल नंबर इसका डालोगे जो आपका क्या कहते हैं जो पोस्ट कोड है, एंड कैटेगरी, कौन से कैटेगरी में आप डाल रहे हो वो, तो ये सारी चीजें जो है मेंशन करोगे। अगर आप कंफ्यूज हो कि सीरियल नंबर कैटेगरी कहाँ है तो आपको यहीं पे मिल जाएगा सीरियल नंबर और कैटेगरी, ठीक है। आपको सीरियल नंबर और कैटेगरी सब कुछ जो है इसी में मिल जाएगा, ठीक है। आपको जो है यहाँ पर फॉर्म फिल करना है, तो फॉर्म को अच्छे से फिल करके भेजिएगा, वरना यहीं पे रिजेक्ट हो जाएगा और फिर आप बोलोगे कि हमारे पैसे डूब गए, ठीक है। एज लिमिट की बात करेंगे तो एसएमएस के लिए एज जो है 40 साल से ज्यादा नहीं होना चाहिए। Relaxation according to UP government UP के स्टूडेंट्स को ही मिलेगा, ठीक है ना, इस चीज का ध्यान रखिएगा। ओके, सो एसेंशियल फॉर, जब आपका जब आपका सारा सब कुछ सही होगा ना, एज सही होगा, आपका ड्राफ्ट वगैरह सही होगा, आपका एप्लीकेशन सही होगा, तो फाइनली ना यहाँ पर आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। Only shortlisted candidate will be called for interview, ठीक है। रेशियो रहेगा ten time for one post followed by five times for each additional post by the university, ठीक है। मतलब जो पोस्ट अभी दिए हैं उसका दस गुना जो है यहाँ पे रहने वाला है। अठारह पोस्ट है तो एक सौ अस्सी स्टूडेंट्स को बुलाया जाएगा। अगर यूनिवर्सिटी यहाँ पर कोई और पोस्ट ऐड करती है तो हर एक पोस्ट के एडिशन के लिए पांच गुना स्टूडेंट बुलाया जाएगा। मतलब अगर मान लीजिए एक पोस्ट ऐड किया गया, उन्नीस पोस्ट हो गए, तो इसका मतलब ये नहीं कि भाई एक सौ अस्सी की जगह एक सौ नब्बे होगा, बल्कि एक सौ पचासी होगा, ठीक है। इस चीज का ध्यान रखिएगा, ओके। और बाकी ये सारी चीजें हैं, आपको आप एक बार इसको डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और अगर आप इसके लिए फॉर्म भेजने वाले हो तो ऑल द बेस्ट। उम्मीद करता हूं कि आपका इंटरव्यू जो है वो एसएमएस के लिए वो अच्छा जाएगा। और यहाँ पे कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, क्या चाहिए, वो सारी चीजें मेंशन है, ठीक है, कि आपको कैसे फॉर्म भरना है। केवीके के जॉब में पता है एसएमएस के जॉब में प्रॉब्लम क्या होता है, आधे एप्लीकेंट्स का फॉर्म ना ऐसे ही रिजेक्ट हो जाता है क्योंकि उन्होंने फॉर्म ठीक से नहीं भरा है। इसीलिए प्लीज फॉर्म को सही से भरिएगा, ठीक है। So this is it guys, उम्मीद करते हैं, देखो कोई एग्जाम नहीं है यहाँ पर, एक इंटरव्यू है, तो जो भी यहाँ पर स्टूडेंट्स एमएससी के स्टूडेंट्स हैं जो लोग अप्लाई करेंगे, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों के लिए एक अच्छा मौका रहेगा। मिलेंगे हम लोग बहुत जल्दी। और अगर आप आ, आ, मेरे डेली सेशंस में, डेली सेशंस के बारे में नहीं पता है तो रोज सुबह दस बजे एग्रीकल्चर करंट अफेयर्स और साढ़े दस बजे जनरल एग्रीकल्चर के क्लास में आना बिल्कुल ना भूलिए, ठीक है। और साथ ही साथ don't forget to subscribe to agriculture Adda twenty four seven. Thank you so much.